UPSC current affairs programme में आपका स्वागत है। हम चर्चा करेंगे 2023 के प्रमुख अंतरिक्ष अन्वेषण मिशन के बारे में। अंतरिक्ष अन्वेषण मिशन के लिहाज से खास होने वाला 2023 2022 की तरह ही अंतरिक्ष मिशनों के लिए व्यस्त वर्ष होने वाला है। इस वर्ष इन रोमांचक मिशनों में से पांच मिशनों पर पूरे विश्व की नजरें होंगी। इन्हीं में से प्रमुख है jupiter icy moons explorer mission, जिसे जूस मिशन के नाम से भी जाना जा रहा है। इस मिशन को यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इसके साथ ही ये बृहस्पति के लिए यूरोप का पहला समर्पित रोबोटिक मिशन होगा। जूस बृहस्पति कक्षा में प्रवेश करेगा और इसके उपग्रह यूरोपा, गैनीमेड और कैलिस्टो के आसपास उड़ान भरेगा। जूस मिशन आंतरिक महासागरों का अध्ययन करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके साथ ही बर्फ में काम करने योग्य रडार सहित 10 वैज्ञानिक उपकरणों से लैस होगा। इसी क्रम में स्पेस एक्स स्टारशिप को एरोस्पेस कंपनी स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। स्टारशिप सबसे बड़ा अंतरिक्ष यान होगा जो मनुष्यों को पृथ्वी से अंतरिक्ष तक ले जाने में सक्षम होगा। स्टारशिप में एक अंतरिक्ष यान जो चालक दल और कार्गो का वहन करता है और सुपर हैवी रॉकेट शामिल होगा। इस मिशन को सितंबर 2022 में लॉन्च होना था, लेकिन इस मिशन में कई बार देरी हुई है और 2023 में इसके लॉन्च की उम्मीद की जा रही है। डियर मून परियोजना का इंतजार काफी लंबे समय से हो रहा है। यह स्पेस एक्स स्टारशिप का उपयोग करके चंद्रमा के चारों ओर चक्कर लगाएगा। इस मिशन के तहत आठ सदस्यों के एक दल को चंद्रमा के चारों ओर चक्कर लगाना और वापस लाना शामिल है। यह यात्रा छह दिवसीय होगी। यह परियोजना उद्यमी युसाकू मेजवा द्वारा वित्त पोषित है। इस मिशन की सफलता डीप स्पेस टूरिज्म जैसे क्षेत्र में क्रांति ला सकती है। osiris-rex मिशन, जो एक किलोग्राम कीमती क्षुद्र ग्रह के नमूने लेकर पृथ्वी पर वापस लौट रहा है, इसे नासा ने 8 सितंबर 2016 को लॉन्च किया था। यह नासा का मिशन है जो पृथ्वी के निकट क्षुद्र ग्रह बेन्नू के लिए डिजाइन किया गया था। इसका प्रमुख लक्ष्य बेन्नू के नमूने प्राप्त करना और उन्हें विश्लेषण के लिए पृथ्वी पर वापस लाना है। भारत की निजी अंतरिक्ष प्रक्षेपण कंपनी skyroot aerospace का पहला उपग्रह प्रक्षेपण भी 2023 में होने वाला है। आपको बता दें कि skyroot aerospace ने नवंबर 2022 में अपने vikram-s rocket को सफलतापूर्वक लॉन्च किया था। यह जल्द ही उपग्रह लॉन्च करने वाली पहली निजी भारतीय कंपनी बनने जा रही है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।